बीबीसेन न्यूज बात आपकी खबर हमारी जुहा के बारे में अभी हमारे डक्तर भाई साथ में पतलाया हमारी मुस्मिन इस्वाप्या कमेटी कुर्मा लोगों से जानचारी लेने के बाद 22 अगस्त का ये टाइम रखा गया और ईद का नमाज इद का ताइम का नमाज सुबा 8 बजे का रखा गया सबी को अपनी जिम्मेदारी इमानदारी से निवानी है और बिल्कुल कोई कसर ना ईद में छोड़ दी ना रक्षा मंदर में कोई कसर छोड़ दी खासकर जानवरों पर ईद के समय कोई ऐसा कंटोर जो जैसे करमचारी लगा पर शिपकाल लगाए जैसे कोई किसी कोई आप लेकिन अपनी विवस्ताओं को इतना सक्त और सक्ती इतात रखें उसको आपको रखनी चाहिए कि मैं इस पर जूट से आपसे कह रहा हूं और जहां तक मुस्रिब भाईयों से अन्रोध है कोई भी हिंदु भाई यह नहीं चाहेगा कि कोई चीज ऐसी अवेस्ता ठेल है आपके त्योहार में लेकिन कभी-कभी अम ऐसा हो जाता है कि किसी का कोई जानबर आ गया तो उसको कोई तूल ना बनाए एक सामान गटना भी हो सकती यह कभी-कभी हो जाती है जैसे कि हम लोग पूजा कर रहे होते हैं और वहां से पुत्ता आ जाता गंदा तो यह कोई अगर किसी दुरभावना से प्रेरिक नहीं होता है वो सब उखनें त्योहार की तरह मनाएगा और पानी को लेकर जहां भी कोई किसी प्रकार की त वहार है पूर बहुत बड़ात वहार है और एक ऐसा प्रहार है जो पूरे देश में साहिज सबी जगें और मुस्लिम भाईयों में मनाया जाता हूं सबीजेगान अगर देख्ष इस और बिचेट यहां रखते हैं और नगत में ऐस भाई विवस्ता थीक चल रही है लेकिं जो परवानियां होती है उसमें जो परवानी दी जाती है उसका ब्लेड जो है नालियों में आता है पाली की प्वश्ता तुद्र रखी जाए इसके की जो है गंदी की जो है बहाल ना जाने पाए 22 अज़स्त को गुद्वार को इदुल जोह का तैवार मनाया जाएगा नमास का टाइम सुबा आट बजे का रखा गया है और ईद की इदुल जोहा की सुब कामना है पूरे देश बासियों को 26 तारिक को हमारा रच्छा बंदन हमारा सभी हिंदु मुस्लिम भाईयों को दोनो तैवारों की दिल्ली मुबारिक बाद मुस्लिम जामिया कमेंटी की तरफ से पूरे पदतकारियों की तरफ से देखा है